Hello friends, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Trish kitchen और मैं हूं तृषा। आज मैं आपको bharwa bhindi stuffed bhindi की रेसिपी दिखाऊंगी। ये बहुत इजी है बनाना, मसाले भी बहुत कम यूज़ किए हैं मैंने। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। एंड बिफोर स्टार्टिंग फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये भिंडी को मैंने धोकर अच्छी तरह से सुखा कर रखूँगी मैं, एक साइड में इसको सुखाने के लिए मैं रख दूँगी। इसके बाद इसको ऊपर का जो कट करके इसको स्लिट देना है। इसको एक तरफ से स्लिट देना है, दोनों तरफ से नहीं देना है, ताकि जो मसाले हैं वो अंदर अच्छी तरह से चले जाए और जब हम इसको फ्राई करें मसाला बाहर ना निकले। अभी इसका मसाला हम रेडी करेंगे। यहाँ पर एक बोल में मैंने ये कश्मीरी रेड चिली लिया है, यहाँ पर रोस्टेड क्यूमिन सीड है, टर्मरिक, ये है आमचूर पाउडर और थोड़ा सा सौंफ और थोड़ा सा धनिया को मैं दरदरा पीस लूँगी। एकदम पाउडर नहीं बनाना है, ये जब मुंह में आएगा हर बाइट में तो बहुत ही टेस्टी लगता है, तो इसलिए हम इसको पाउडर नहीं बनाएंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें थोड़ा सा सॉल्ट देंगे और हींग ऐड करेंगे। ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो हमने भिंडी को काट कर रखा था स्लिट करके, तो उसमें हम धीरे-धीरे इसको फिल कर लेंगे। तो ये एक तरफ से स्लिट है तो इसको फिल करना भी बहुत इजी है, ये आराम से चला जाता है। देखिए इस तरह से हम इसको धीरे-धीरे डाल लेंगे अंदर। फिर इस तरह से धीरे-धीरे सारे भिंडी को हम ऐसे स्टफ़ कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल गरम कर कर रखा है। फिर जो हमारे भिंडी है उसको मैं एक एक करके इसमें डाल दूँगी। मैं नॉन स्टिक का यूज़ कर रही हूँ, इससे तेल बहुत ही कम लगता है और ये चिपकता भी नहीं है। थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए तो इसको ढक देंगे। इसको दो तीन मिनट के लिए ढक दिया था मैंने। फिर इसको ओपन करके इसको पलट देंगे, जिससे दोनों तरफ भिंडी अच्छी तरह से पक जाए। इसको पलटने के बाद फिर से मैं ढक दूंगी, टू टू थ्री मिनट तक ढकूंगी। इसके बाद इसको अभी ओपन कर लेंगे। ये देखिए भिंडी अच्छी तरह से पक गया है। इसको आप दाल, राइस, रोटी, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching friends. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक दीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पर। Till then take care, bye bye.